नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर एक न्यू वीडियो के साथ में मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से, इस चैनल के माध्यम से मैं आपको नरेगा जॉब कार्ड की लिस्ट कैसे निकालते हैं और उसमें आपका नाम कैसे ढूंढ सकते हैं, कहाँ आया है आपका नाम, ये कैसे ढूंढ सकते हैं। तो सिंपली इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखना। यदि वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो के लिए मुझे एक लाइक ज़रूर देना। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आपको हर रोज़ ऐसी नई नई जानकारी, नई नई अपडेट सबसे पहले प्राप्त होती रहे। यदि किसी भी प्रकार की जानकारी लेना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। अब आपका कीमती समय लिए बिना मैं आपको नरेगा जॉब कार्ड की लिस्ट कैसे निकालते हैं और उसमें आपका नाम कैसे ढूंढ सकते हैं। तो सबसे पहले आपको इसकी जो मेन वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट है, उस पर आना होगा। तो उसके लिए आपको सिंपली आपके मोबाइल में या अपने पीसी में किसी एक ब्राउज़र को ओपन करना है। जैसे आप अपने किसी एक ब्राउज़र को ओपन करेंगे तो आपको सिंपली नरेगा लिखना है गूगल में या किसी ब्राउज़र में नरेगा लिखना है। फिर सर्च पर क्लिक करना है। जैसे आप सर्च पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का एक इंटरपेज खुलकर ओपन हो जाएगा। ठीक है, अब आपको सेकंड वाली जो लिंक है पंचायत, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह की एक होम पेज या मेन वेबसाइट खुलकर ओपन हो जाएगी, जैसा कि वीडियो में बताया गया। अब आपको क्या करना है, सिंपली आपको जूम करना है। जूम करने के बाद आप देख सकते हैं पंचायत और जो फर्स्ट वाली लिंक है ग्राम पंचायत, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपकी जो न्यू वेबसाइट है वो खुलकर ओपन हो जाएगी। अब आप देख सकते हैं ग्राम पंचायत, ये खुलकर ओपन हो गया। अब आपको सेकंड वाली जो लिंक है जनरेटेड रिपोर्ट, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो अब आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। ठीक है, अब आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, जैसे कि राजस्थान। ठीक है, उसके बाद में आपको अपने जैसे ही इस स्टेट को सिलेक्ट करेंगे तो आपके सामने इस तरह का एक इंटरपेज खुलकर ओपन होगा। अब आपको अपना फाइनेंशियल ईयर सेलेक्ट करना है। जैसे ही आप इस पर जैसे सेलेक्ट करेंगे तो आपको अपने डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने का बोला जाएगा। ठीक है, अब आपकी जो ब्लॉक है वो सिलेक्ट करना है, फिर अपनी ग्राम पंचायत को सिलेक्ट करना है। ठीक है, जैसे आप ग्राम पंचायत को सिलेक्ट करेंगे तो आप उसके बाद में आपको प्रोसेस पर क्लिक करना है। ठीक है, जैसे आप प्रोसेस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ग्राम पंचायत रिपोर्ट खुलकर ओपन हो गए हो जाएगी। ठीक है, उसके बाद में आपको जो चौथे नंबर पर है जॉब कार्ड एम्प्लॉयमेंट रजिस्टर, इस पर क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके जो ग्राम पंचायत के जो जितने जॉब वर्कर है उनकी लिस्ट खोलकर ओपन हो जाएगी। अब आपकी जो ग्राम पंचायत की जो टोटल लिस्ट है, जो टोटल वर्कर है, उस उसमें आप अपना नाम कैसे ढूंढ सकते हैं, तो उसके लिए आपको सिंपली इस जो राइट साइड में जो तीन पॉइंट दिए हुए हैं उस पर क्लिक करना है और सिंपली आपको नीचे की तरफ आना है और फाइंड इन पेज इस पर क्लिक करना है, ठीक है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपको अपना यहाँ पर नाम लिखना है, ठीक है। जैसे आप अपना नाम लिखेंगे तो जो भी नाम लिखेंगे तो आपका नाम खुलकर ओपन हो जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पर लिखता हूँ, तो आप अपने पीसी में या अपने मोबाइल में लिख सकते हैं। जैसे ही लिखेंगे तो आपका अपना नाम खुलकर ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपली आपको जो ये ग्रीन लिंक, ग्रीन कलर में जो आपको लिंक दी हुई है उस पर क्लिक करना है। जैसे कि मैं किसी एक नाम पर क्लिक करना, ठीक है, करता हूँ। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो अपने जॉब कार्ड की लिस्ट खुलकर ओपन हो जाएगी, ठीक है, जैसा कि वीडियो में बताया गया है। तो आपके कितने दिन हुए हैं, सौ दिन की लिस्ट कैसे निकालते, इस तरह आप अपने फा-, फाइनली अपने जॉब कार्ड की लिस्ट निकाल सकते हैं। अब आपको अपना नाम कैसे पता करें कि आपका नाम कहाँ आया है, तो आप देख सकते हैं जो ये लास्ट में अपना नाम आया है बारह दिन का, पितराई नाड़ी खुदराई कार्य पार्ट टू खाकरवाड़ा, ठीक है। इस तरह आप अपना नाम ढूंढ सकते हैं कि कहाँ आया नाम और अपने सौ दिन की लिस्ट निकाल सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी लाभदायक रहेगा, काफ़ी इम्पोर्टेंट रहेगा। तो इस वीडियो को इतना शेयर कीजिए कि आपके जो फैमिली मेम्बर है वो भी इसका पता लगा लगाना सीख सकें। तो जय हिंद, जय भारत। प्लीज़ एक लाइक देना नहीं भूलना और इस किसी भी जानकारी के लिए मुझे कमेंट ज़रूर करना। जय हिंद, जय भारत।